Hello viewers, welcome to my channel. और आज के इस वीडियो में हम बनाएँगे Crispy Karele Rings, जिसको बनाने के लिए मैंने लिया है एक करेला, जिसको थिन स्लाइसेस में मैं कट कर लूँगी। जैसे ही फिनिश होगा मैं बोल में लूँगी पानी, इसमें डालूँगी नमक और हल्दी। इन करेले के स्लाइसेस को मैं हॉलो कर लूँगी और इसे इस पानी में छोड़ दूँगी हाफ एन आवर के लिए। ये स्टेप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इसी स्टेप से कड़वापन निकल जाएगा करेले का। और दूसरी तरफ मैं लूँगी कीमा, इसमें डालूँगी पाव चम्मच अदरक लहसुन, पाव चम्मच नमक, थोड़ी सी हल्दी, हाफ चम्मच मिर्च। इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और तवे पे मैंने इसको सारी नॉन स्टिक पैन पे मैंने इसे बिछा लिया है। अब इन सारे हॉलोज़ को मैं फिल करूँगी कीमे से। देखिए आप मैंने कैसे किया है, और इसे फ्लिप कर कर रखूँगी मैं। इस तरह से मैंने सारे रिंग्स को कीमे से फिल कर लिया है। अब मैं थोड़ा सा ऑयल स्प्रिंकल करूँगी और इसे फ्राई कर लेंगे हम। हमें ओकेजनली इसमें ऑयल स्प्रिंकल करते रहना है। और जैसे ही टेन मिनट्स हो गए हैं, आप देख सकते हैं कि बैक साइड बहुत अच्छी तरीके से हो गया है। मैं इसे टर्न कर लूँगी। तो सारे मैंने फ्लिप कर लिए हैं एक के बाद एक। इसे भी मैंने टेन मिनट्स रख दिया है। तो ये थोड़ी देर में हमारी Crispy Karele Rings तैयार हो चुकी हैं। ये बहुत ही ज़्यादा आसान है बनाने के लिए, इसको ज़रूर ट्राई करिए। Thanks for watching.